मार्गं सत्यं जीवन यीशु, प्रियतम यीशु, अनुपम यीशु। मार्गं सत्यं जीवन यीशु, प्रियतम यीशु, अनुपम यीशु।
सबको जय यीशु की। चालीसे की चौथे इतवार की पूजन पद्धति में हम लोग आज के दिन में भाग लेंगे और इस वक्त मैं आप सबों को स्वागत करता हूं Aaj Ki Roti कार्यक्रम के द्वारा सुसमाचार को सुनने के लिए। बहुत दिलचस्पी भरा सुसमाचार है। संभवतः इस सुसमाचार को हम लोगों ने हजारों बार पढ़ा होगा, सुना होगा, लगभग लगभग कंठस्थ होगा हम सबों के लिए। फिर भी आज का ये वचन हम सभी सुनते हुए प्रभु इन वचनों के द्वारा मुझसे, हम सबों से क्या कहता है, इस बात को समझने की चेष्टा करें। संत लूकास के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय 15 पद संख्या 1 से 3 और 11 से 32 तक। यीशु का उपदेश सुनने के लिए नाकेदार और पापी उनके पास आया करते थे। फरीसी और शास्त्री यह कहकर बुनबुनाते थे, यह मनुष्य पापियों का स्वागत करता है और उनके साथ खाता पीता है। इस पर यीशु ने उनको यह दृष्टांत सुनाया, किसी मनुष्य के दो पुत्र थे। छोटे ने अपने पिता से कहा, पिताजी, संपत्ति का जो भाग मेरा है मुझे दे दीजिए। और पिता ने उनमें अपनी संपत्ति बांट दी। थोड़े ही दिनों बाद छोटा बेटा समस्त संपत्ति एकत्र कर किसी दूर देश चला गया और वहां उसने भोग विलास में अपनी संपत्ति उड़ा दी। जब वह सब कुछ खर्च कर चुका था तो उस देश में भारी अकाल पड़ा और उसकी हालत तंग हो गई। इसलिए वह उस देश के एक निवासी का नौकर बन गया, जिसने उसे अपने खेतों में सुअर चराने भेजा। जो फलियां सुअर खाते थे उन्हीं से वह अपना पेट भरना चाहता था, पर कोई भी उसे उनमें से खुश नहीं देता था। तब वह होश में आया और यह सोचने लगा, मेरे पिता के घर कितने ही मजदूरों को जरूरत से ज्यादा रोटी मिलती है और मैं यहाँ भूखों मर रहा हूँ। मैं उठकर अपने पिता के पास जाऊंगा और उससे कहूंगा, पिताजी, मैंने स्वर्ग के विरुद्ध और आपके प्रति पाप किया है। मैं आपका पुत्र कहलाने योग्य नहीं रहा। मुझे अपने मजदूरों में से एक जैसा रख लीजिए। तब वह उठकर अपने पिता के घर की ओर चल पड़ा। वह दूरी था कि उसके पिता ने उसे देख लिया और दया से द्रवित हो उठा। उसने दौड़कर उसे गले लगा लिया और उसका चुंबन किया। तब पुत्र ने उससे कहा, पिताजी, मैंने स्वर्ग के विरुद्ध और आपके प्रति पाप किया है। मैं आपका पुत्र कहलाने योग्य नहीं रहा। परंतु पिता ने अपने नौकरों से कहा, जल्दी से अच्छे से अच्छे कपड़े लाकर इसे पहनाओ, इसकी उंगली में अंगूठी और इसके पैरों में जूते पहनाओ, मोटा बछड़ा भी लाकर मारो, हम खाएँ और आनंद मनाएँ, क्योंकि मेरा यह बेटा मर गया था और फिर जी गया है, या खो गया था और फिर मिल गया है। और वे आनंद मनाने लगे। उसका बड़ा लड़का खेत में था। जब वह लौटकर घर के निकट पहुँचा तो उसे गाने बजाने और नाचने की आवाज़ सुनाई पड़ी। उसने एक नौकर को बुलाया और इस, और इसके विषय में पूछा। इसने कहा, आपका भाई आया है और आपके पिता ने मोटा बछड़ा मारा है, क्योंकि उसे, उन्होंने उसे भला चंगा वापस पाया है। इस पर वह क्रुद्ध हो गया और उसने घर के अंदर जाना नहीं चाहा। तब उसका पिता बाहर आया और उसे मनाने लगा, पर उसने अपने पिता को उत्तर दिया, देखिए, मैं इतने बरसों से आपकी सेवा करता आया हूँ, मैंने कभी आपकी आज्ञा का उल्लंघन नहीं किया, फिर भी आपने कभी मुझे बकरी का बच्चा तक नहीं दिया ताकि मैं अपने मित्रों के साथ आनंद मनाऊं। पर जैसा ही आपका यह बेटा आया जिसने वेश्याओं के पीछे आपकी संपत्ति उड़ा दी है, आपने इसके लिए मोटा बछड़ा मार डाला है। इस पर पिता ने उससे कहा, बेटा, तुम तो सदा मेरे साथ रहते हो और जो कुछ मेरा है वह तुम्हारा है, परंतु आनंद मनाना और उल्लसित होना उचित ही था, क्योंकि तुम्हारा यह भाई मर गया था और फिर जी गया है, या खो गया था और फिर मिल गया है। प्रभु का सुसमाचार। प्यारे भाइयों, बहुत ही सुंदर वचन हम लोगों ने आज के दिन में सुना। इस वचन के माध्यम से हम लोग देखते हैं उस पिता का प्यार, अपार असीम अनंत प्यार जो हम सभी लोगों के प्रति बना हुआ है। हम लोग यानी कि उड़ाव पुत्र के भांति ईश्वर को भूलकर, छोड़कर, त्याग कर दुनिया में खोने वाले लोग, दुनिया के मोह माया के पीछे भटकने वाले लोग, दुनिया के सुख समृद्धि खोजने वाले लोग, मैं और हम सभी, और हम सभी लोगों के लिए वो पिता जो हम सबों से बेहद प्यार करता है, चाहता है कि हम सभी उस पिता के पास लौट के जाएँ, उस पिता के पास लौट के जाएँ, क्योंकि पिता से दूर रहकर भले हमारे पास पैसे होंगे, भले हमारे पास दोस्त बंध मित्र होंगे, भले हमारे पास बहुत कुछ होगा, लेकिन वो हमें संतुष्ट नहीं कर पाएगा। हमारा दिल तब तक भटकता रहेगा जब तक कि वो हमारे ईश्वर में एक नहीं होगा, तब तक हम संतुष्ट नहीं रहेंगे। दुनिया की ना चीज़ें, ना वस्तुएँ, ना पैसे, ना ज़मीन, ना जायदाद, कुछ भी हमें खुशियाँ नहीं दे पाएँगी जो खुशियाँ हमें हमारा ईश्वर, हमारा प्रभु मसीह हमें दे सकता है। इसलिए आज के इस सुंदर पाठ के द्वारा, वचन के द्वारा प्रभु हम सबों को बुलाता है और वह इंतजार में है कि मैं लौट के आज पिता के पास जाऊंगा। कैसे लौट के जाऊंगा? पश्चाताप करते हुए, मेरे एक एक गलती को, गुनाहों को, अपराधों को, पापों को याद करते हुए, यह निर्णय लेते हुए मैं यहाँ से उठूंगा, इस पाप से, इस बुराई से, इस गंदगी से, इस बुरे आदतों से, इस बुरे संगति को त्यागते हुए, इस बुरे माहौल को त्यागते हुए, छोड़ते हुए मैं यहाँ से उठूंगा और पिता के पास जाऊंगा। पिता से कहूंगा, पिताजी मैंने स्वर्ग के विरुद्ध और आपके विरुद्ध अपराध किया, पाप किया, गलती की, गुनाह किया, मुझे माफ कर दो। और पिता यही चाहता है। उड़ाव पुत्र धन्य है, वो होश में आया और उसने होश में आते निर्णय लिया, मैं इस पाप में संगति में नहीं रहूंगा, इस बुराई में नहीं रहूंगा, पिता से दूर नहीं रहूंगा। उसने निर्णय लिया। जब निर्णय लिया, जब वो गया पश्चाताप करते हुए, तब जाके उसके पिता ने उसको गले लगाया, चुम्बन दिया और उसकी नई अंगूठी पहनाए, नए जूते पहनाए, नए कपड़े पहनाए, मोटा बछड़ा मारा, आनंद मनाया। और इस प्रकार से पिता परमेश्वर हम सबों को क्या, क्या संदेश देता है, एक पापी के पछतावे पर स्वर्ग राज्य में आनंद मनाया जाएगा। वो ईश्वर निरंतर हमारा इंतजार करता। चालीस की अवधि में भाइयों बहनों, हम सबों को इंतजार करता है कि हम सभी लौट के जाएं पश्चाताप के साथ। और आज का वो दिन है, वो पिता हम सबों को निमंत्रण देता, व्यक्तिगत रूप से, बेटा लौट के आओ, मुझसे दूर क्यों तू जा रहा है, लौट के आओ। दूर जाने से तुम्हारा सुख नहीं है, खुशियां नहीं है, सब कुछ लुप्त हो जाएंगी, खत्म हो जाएंगी और तुम दुखी हो जाओगे। लौट के आओ मेरे पास, मैं तुम्हें खुशियां दूंगा, आनंद दूंगा, शांति दूंगा, प्यार दूंगा, सब कुछ दूंगा। वो पिता हम सबों को बुलाता है। और जब लौट के गया तब पिता ने अपने बेटे को पूरे दिल से माफ करते हुए वही दर्जा दिया, बेटे का ही दर्जा दिया। हालांकि बेटे ने निवेदन किया नौकर जैसा रख लीजिए, नहीं, उसने बेटे का ही दर्जा दिया। और एक तरफ से हम देखते हैं बड़ा बेटा उसके पिता के घर में ही था, पिता के साथ ही था। लेकिन अब यह बड़ा बेटा जो अब तक बहुत अच्छा जीवन व्यतीत कर रहा था, पिता की बातें मान रहा था, पिता के आदेश के अनुसार जी रहा था, अब अपने छोटे भाई के साथ भाई को माफ करने के लिए तैयार नहीं है, क्षमा करने के लिए तैयार नहीं है। अब वो अपना धार्मिकता दिखाता, अब तक मैं इतना अच्छा जीवन बिताया, आपकी आज्ञा में टाली नहीं मानता रहा, आपके अधीन रहा, सब कुछ किया, अब छोटी गलती कर बैठता है। अब अपने भाई के प्रति वो उदारता, वो प्यार, वो क्षमा नहीं दिखाता है। और ऐसे में हम लोग उस पिता के उस आनंद के भागी बनने से पीछे हट जाते हैं। और ये व्यक्ति बड़ा व्यक-, बड़ा भाई उस आनंद में शामिल होना नहीं चाहता, घर के अंदर नहीं जाता, बल्कि पिता घर से बाहर आता है, बुलाता है, बेटा आ जाओ, शामिल हो जाओ, और वो इनकार करता है। ईश्वर हमारा इसी प्रकार से निरंतर बुलाता है।
लौट के जाने के लिए। अगर हम अच्छा जीवन बिता रहे हैं, दूर जा रहे हैं, पिता स्वयं बाहर आता है और बुलाता है। और पिता चाहता है चाहे बेटा छोटा हो चाहे बड़ा हो, आनंदित रहे, खुश रहे, पिता के साथ रहे, पिता के आशीषों से भरपूर रहे। पिता यही चाहता है। आज के दिन में प्रभु हम सबों को बुलाता है, चालीस की इस अवधि में सच्चा पश्चाताप करें और निर्णय लें उठने का, छोटे बेटे के भांति उस बुराई से, उस पापमय संगति से, पापमय आदतों को त्यागते हुए पिता के पास जाने का, एक पवित्र जीवन जीने का निर्णय लें और इस सुंदर जीवन व्यतीत करें। बड़े बेटे के भांति हम कठोर ना हो जाएं, छोटी-छोटी बातों को लेकर हम कठोर ना हो जाएं, अपना दिल मुलायम रखें, अपना दिल उदारता से, प्रेम से भरपूर रखें, ताकि प्यार बांटते जाएं, प्यार परोसते जाएं, क्षमा देते जाएं, क्योंकि हमें क्षमा की आवश्यकता है, इसलिए हमें क्षमा देने की ज़रूरत है। उस प्रभु को धन्यवाद दें आज के सुंदर वचनों के लिए। इस सुंदर वचनों के अनुरूप जीवन बिताने की शक्ति सामर्थ्य मांगे। आमीन।